जन्पद मौव में 2 अक्टूबर 2020 को अपहरर के बाद सामोहिक दुराचार का मामला प्रकाश में आया था जहां एक सप्ता के बाद लड़की को गोरखपुर से बरामत किया गया था वहीं जब पुलिस लीपापोती करने लगी तो एसपी सुसिल गुले चंदरभान आगे आते हैं और आरुपितों की जहां उसके बाद गिरफताई होती है वहीं गंभीर धाराओं में मुकदमा भी पंजिकरत होता है इसके बाद दुबारा जब बच्ची गाइब हो जाती है उसके बाद पुलिस अपनी लाल फिता शाही शुरू कर देती है और पीडिक पक्ष परशान होना शुरू हो जाता है वहीं नियाधीश मौव के आदेश के बाद जहां तीन साल बाद आरुपतों के खिलाफ एफ आयार दर्च करने का मामला प्रकाश में आया है वहीं इस प जोग से फैयार की नामजदगी गलत हो गई थी लेकिन असली अपहन करता और बलत्कारी जो है पकड़े गए जेल गए केस गवाही में गई चुकि उनके पिता गण वगएरा एक जिलाफ तुर्टिवा के इस्प्यक्टर है और गगन सिंग और एक महोदय जो है शीडियो सा तो इनका प्रसाशन और पुलिस पर दबदबा है पकड़ और पहुंच है इन लोगों ने 10 लाख लेलो 20 लाख लेलो करके संधोते का प्रयाश किया लगा कि अब संधोता नहीं हो पाएगा इन लोगों उस लड़की को दुबारा गाप कराने के बाद पीडित परिवार अधिकारी हैं और उन्होंने मामले को समझा और एफ्यार दर्ज करने के बाद अभी तक मैं समझता हूं कि पुलिस पुसासन हरकत में नहीं है जब तक पुलिस हरकत में नहीं आएगी तब तक लड़की जिन्दा है मुर्दा है या उसे साक्ष मिटाने के उदे से राष्ट से हटा दिया गया यह पर्दा फास नहीं हो पाए इन अधिकारियों को पुलिस से दिद कि पुस्ताज करें इनको कशड़ी में ले तो लड़की जिंदा या मुर्दा बरामत की जाता है कि अब राधियों को प्रशाशनिक संरक्षन मिला है इना संरक्षन के इतना बड़ा म मामला इतने दिन तक दभी नहीं सकता है जब हाई कोई बड़ा नहीं हाई कोड तक जो आदमी चकर काटा डीजीपी तक मुखमंत्री तक इसने प्रत्यावदन दिया हो और एक साधान मुकदमा दर्ज नहों परहन जैसे मामले का और नियाले का सरण लेना पड़े और निया मामला यह था कि 2 अक्तूबर 2020 को जो है हमारा लड़की का अपरण हुआ जिनका गैंग्रेब जो है तीन लोगों ने किया एक सुभम सिंग जिनके पिता जो गगन सिंग सीडियो के ड्राइबर है और दूसरे आयूश सिंग जो उनके भी पिता जी के नाम गगन सिंग है जो स कि उसके बाद जो है कि हमारी लड़की एक फटे बाद बरामद हुई गुरखपूर से और जिसका जो है कि आने के बाद लड़की का जो बयान दिया गया है और उसमें कि लिका पोती करने चाहा तो हमें एस्पी कि यह भाग के गये इस्पी सुशिल घूले थे और उन्हें लड़की जो बयान देग उसी के अधार पर रिपोर्ट दर्ज होगी और रिपोर्ट दर्ज हुई तब जाके मुकदमा चला और दोबारा हमारी पुना लड़की जो है एक साल बाद तक नहीं मिली तीन साल हो गया कोई कारवाई नहीं हुई 153 मैंने नियाले से किया जो दो साल मुकदमा चलने के बाद जो अब जाके फायार करने का देश दर्ज हुआ है हाई फायार दर्ज हो गई है अब क्या चाहते हैं हम नहीं चाहते हैं नहीं हो बच्ची हमारी ब्रामध हो